Gardeningkipathshala का भाग 13। आगे बढ़ूँ इससे पहले आपसे एक छोटा सा सवाल। कपड़े तो हम सबके घर में धुले जाते हैं ना, भले ही हम धुल लें या हमारे हेल्पर्स। तो आपका सवाल ये है कि आपके घर में कपड़े कितनी देर में सूखते हैं? 4 से 5 घंटे में, 8 से 10 घंटे में, पूरे के पूरे 24 घंटे में, या फिर कई बार कई कई दिन तक कपड़े सूखने का हमें करना पड़ता है बेसब्री से इंतज़ार। अब आप कहेंगे ये कैसा सवाल है? <laughs> कपड़े हर समय एक ही टाइम पे थोड़ी ना सूखेंगे। धूप तेज है तो कपड़े जल्दी सूख जाएंगे, अगर थोड़ा सा विंडी मौसम है, हवा चल रही है तो भी हमारे जल्दी सूख जाएंगे। पर अगर सर्दियां हैं तो कपड़े देर में सूखेंगे, बारिश हो रही है तो और भी इंतज़ार करना पड़ेगा। एग्जैक्टली। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से ढेर सारा स्वागत। देखिए, सवाल मैंने क्यों पूछा था, क्योंकि इस तरह के सवाल न जाने कितने मेरे पास अभी तक आए, मुझे गिनती भी याद नहीं कि कितने सवाल आए इस बारे में। लगातार मैं इस तरह के सवालों का जवाब देती रहती हूँ और वो सारे सवाल यहाँ पर मैं आपको दिखा भी नहीं सकती हूँ क्योंकि बीच-बीच में पूछे जाते हैं और उनका जवाब मिल जाता है, तो मेरे ख्याल से दिखाने की ज़रूरत भी नहीं है। पर अभी हाल ही में एक वीडियो मैंने अभी कुछ दिन पहले ही जुगाड़ू बेस्टी पर शेयर किया था कि कैसे मैंने फ्री में अपना, आ, पूरी की पूरी वॉल को सजा लिया। उस वॉल पे एक छोटा सा मेरा ये, आ, प्लांटर रखा था एलोवेरा का, और इस प्लांटर के बारे में अपनी रीना बहन ने पूछा कि इस डिब्बे में मैं कितने दिन में पानी देती हूँ। और ये बहुत कॉमन सी समस्या है, न जाने कितनी बार मैंने इस सवाल का जवाब दिया है, पर्सनली दिया है। तो आज सोचा कि पर्टिकुलर इसी पे वीडियो बनाती हूँ क्योंकि Gardeningkipathshala में यही सब छोटे-छोटे पॉइंट्स ही तो हमें डिस्कस करने हैं। देखिए, छोटा सा अपना डिस्पोजल डिब्बी है ना, जिसपे हम लोग अक्सर कुछ ना कुछ मार्केट से मंगाते रहते हैं, वही अपनी छोटी सी डिब्बी, छोटा सा मैंने एलोवेरा लगाया था और ये काफ़ी बड़ा हो गया। अब देखिए, मिट्टी में छू के आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल ड्राई हो चुकी है मिट्टी, नीचे तक पूरी की पूरी ड्राई हो चुकी है। और अब सही वक्त है इसमें पानी देने का। देखिए, पानी मैं इसमें इतना दूंगी जिससे कि पूरी मिट्टी गीली हो जाए, पौस-, पौधा पूरी तरह से प्यासा है तो इसकी प्यास भी पूरी तरह से बुझाना अपना काम है ना। देखिए, अच्छे से आपने एक बार पानी डाल दिया, इसके बाद अगला पानी आप तब तक नहीं देंगे जब तक आपकी मिट्टी फिर से पूरी सूखी नहीं हो जाएगी। अब यहाँ पर जब आप लोग सवाल करते हैं कि पानी कितने दिन में देना है, तो यहाँ पर इसीलिए मैंने कपड़ों को दिखाया कि आपके यहाँ अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो आपके कपड़े जल्दी सूखेंगे। ठीक इसी तरह से इस पॉट की मिट्टी जल्दी सूख जाएगी अगर टेम्परेचर ज़्यादा है।
टेम्परेचर कम है तो पानी को सूखने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। साथ ही साथ वो वाला पॉट अंदर रखा है, अंदर देर में पानी सूखेगा क्योंकि पानी मिट्टी से इवेपोरेट नहीं हो पाएगा जल्दी से। पर वही पॉट अगर आपका बाहर रखा है तो पानी बहुत जल्दी जल्दी इवेपोरेट होगा मिट्टी से और मिट्टी आपकी हो जाएगी सूखी सूखी। तो जाहिर है कि जब मिट्टी सूखी होगी तो हमें जल्दी पानी देना पड़ेगा। एक ये देखिए स्नेक प्लांट, ये कई महीनों से मेरी विंडो पे रखा था और जब मैं एक बार पानी दे देती थी तो पंद्रह पंद्रह दिन तक इसमें पानी देने की ज़रूरत ही नहीं होती थी क्योंकि विंडो पे रखा था, बहुत ज़्यादा धूप नहीं लगती थी। पर अभी जहाँ पर मैंने इसको रखा है तो आप क्लियरली यहाँ पर धूप देख सकते हैं। कम से कम एक डेढ़ घंटे की ढलते सूरज की यहाँ पर धूप पड़ती है। तो जब इसमें इतनी धूप पड़ रही है तो शायद मुझे इसमें पानी पंद्रह दिन से पहले देना पड़ सकता है। यानी कि सब कुछ डिपेंड करता है आपके मौसम के ऊपर। आपके यहाँ बारिश हो रही है, दो दो तीन तीन दिन तक कपड़े नहीं सूखेंगे क्योंकि मौसम में होती है नमी। इसी तरह से जब मौसम में नमी होगी तो हमारे पौधों में भी नमी होगी। एक और देखिए एग्जाम्पल, स्पाइडर प्लांट एक छोटे से पॉट में लगा और एक मेरा लगा है बड़ी बास्केट में। अब दोनों में अगर आपने एक साथ पानी दिया तो होगा क्या, छोटे पॉट में थोड़ी सी मिट्टी होगी, उसका पानी जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा और वो जल्दी मिट्टी उसकी हो जाएगी ड्राई। अगला पानी जब हम देंगे तो हम ये कतई नहीं करेंगे कि आपने उस सूखी वाली मिट्टी को पानी दिया और साथ ही साथ आपने इस बास्केट को भी पानी दे दिया, क्योंकि हो सकता है कि इस बास्केट को अभी पानी की ज़रूरत ना हो। बास्केट बड़ी है, मिट्टी ज़्यादा होगी, ज़्यादा टाइम तक इसमें मिट्टी में नमी रहेगी। तो आपको चेक करना है कि कौन से पॉट की मिट्टी सूखी है, किसमें हमें पानी देना है, किसमें नहीं देना है। हम ये सोच के नहीं देंगे कि भाई चार दिन पहले हमने दोनों स्पाइडर प्लांट में दिया था और अगले चार दिन बाद फिर से हमें देना है तो दोनों स्पाइडर प्लांट में देना है। बिल्कुल गलत तरीका। स्टार्टिंग में आप छू छू के अंदाज़ा लगाएंगे, देखिए मिट्टी यहाँ पर, इसकी मिट्टी में कुछ नमी है ना, अभी इसमें पानी देने की ज़रूरत नहीं है। और ख़ास तौर पे सर्दियों में आपको और भी ध्यान रखना होता है क्योंकि धूप प्रॉपर नहीं मिलती है पौधों में, तो बहुत सारे पौधे ऐसे होते हैं जो गलन हो जाती है सिर्फ इसलिए क्योंकि लगातार मिट्टी में नमी रहती है। और जो हमारे इंडोर प्लांट्स हैं उनमें हमें पानी का विशेष ध्यान रखना होता है, ख़ास तौर पे अपने बरसाती सीजन में या फिर विंटर्स में, जब मिट्टी आपकी बिल्कुल सूखी हो जाए, ऊपर से कम से कम एक से डेढ़ इंच तक की मिट्टी पूरी की पूरी सूखी हो जाए तभी आप पानी दें।
जो पौधे हमारे परमानेंट्स हैं धूप में रखें उनका तो कुछ नहीं बिगड़ता, पर ये जो हमारे इंडोर पौधे होते हैं इन पौधों का आप बिगाड़ देंगे अगर आप बहुत ज़्यादा इनमें पानी भरेंगे। और ये सब कुछ डिपेंड करता है आपके यहाँ का वेदर कैसा है, आपके यहाँ कितनी देर में पौधे प्यासे होते हैं। जैसे कि आप गर्मियों में ज़्यादा पानी पीते हैं ना, ठीक इसी तरह पौधों की भी साइकोलॉजी होती है। थोड़ा सा इनकी साइकोलॉजी को रीड करिए, आपकी सारी समस्याएं सुलझ जाएंगी। आप अपने आप से कंपेयर करिए, आपने गर्मियों में ज़्यादा पानी पिया, निश्चित तौर पे आपके पौधे भी गर्मियों में ज़्यादा पानी पिएंगे। सर्दियों में आप कम पानी पीते हैं, आपके पौधे भी सर्दियों में कम पानी पिएंगे। स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको चेक करने की ज़रूरत होगी, धीरे धीरे आपको भी अंदाज़ा होता जाएगा और आप भी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे। यकीन मानिए, जो मैं कह रही हूँ उस पर यकीन करिए। बस थोड़ा सा अपने शरीर के हिसाब से इन पौधों को सोचिए, आपको कभी कोई समस्या नहीं होगी, है ना। देखिए सर्दियाँ हैं ना, आपने कम पानी पिया, आप इनको भी कम पिलाइए। बस सारी समस्याओं की जड़ तब होती है जब हम इनकी फीलिंग्स को अपने से अलग कर देते हैं। बस फील करिए भाई इनमें भी जान है ना, हम जैसे बच्चों को पालते हैं ठीक इसी तरह से बस ये बेजुबान हमारे बच्चे होते हैं जो बोल नहीं पाते। तो बच्चे जब बोल नहीं पाते साल डेढ़ साल तक, तो उनके बिना बोले ही हम सब कुछ समझ जाते हैं ना। ठीक इसी तरह से भी आपको समझना है और बस एंजॉय करिए, मस्त रहिए। छोटी-छोटी जो भी समस्याएं उनके लिए मैं बैठी हूँ ना, आप पूछिए, बेझिझक पूछिए और बस एंजॉय करिए ग्रीनरी को और खुश रहिए। उम्मीद करती हूँ कि पानी को लेके आपकी कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि आपको पता होगा कि आपका पौधा कितने दिन बाद प्यासा होता है। <laughs> किसी और को बताने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद फील करिए और बस टाइम से पौधों को पानी पिलाइए। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और सभी अपनों को शेयर कर दीजिए। हो सकता है उनकी भी यही समस्या हो। चैनल की घंटी नहीं बजाई ना, जल्दी से बजा के जाइए। और मिलती हूँ अगले वीडियो में। धन्यवाद।